कि सब्सक्राइब का लाल बटन यहाँ पे है और बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना प्राप्त होती रहे। Escorts लिमिटेड कंपनी ये स्टॉक जिसके बारे में हम जानेंगे आज। तो पहले जानने से पहले हम देख लेते हैं कि उसके प्रोडक्ट्स क्या करती है एग्जैक्टली, जिनको नहीं पता है तो वो जानने की कोशिश करेंगे। अगर हम इंटरनेशनल मार्केट में आते हैं तो देखिए यहाँ पे इनके जो प्रोडक्ट्स हैं इंडस्ट्री से रिलेटेड जो हैवी इक्विपमेंट्स होते हैं जैसे कि जेसीबी हो गई, क्रेन हो गई, और ये सारे इनके प्रोडक्ट्स हैं। Slip crane engineering and innovation for a better tomorrow, तो ये इनके प्रोडक्ट्स हैं। बड़ी बड़ी क्रेन्स हैं, आपके आसपास भी दिखती होंगी जहाँ बहुत कंस्ट्रक्शन का काम होता रहता है, तो ये बनाती हैं। और डोमेस्टिक में अगर इंडिया में आते हैं तो हम देखते हैं कि इनका रेलवे में भी अच्छा खासा, रेलवे के लिए भी काफ़ी कंपोनेंट्स, प्रोडक्ट्स, ब्रेक सिस्टम बनाते रहते हैं। और ये देखिए यहाँ पे कपलर्स, सस्पेंशन सिस्टम और फ्रिक्शन एंड रबर प्रोडक्ट्स, तो ये रेलवे के लिए भी काम करते हैं। और एग्रीकल्चर में आ गए तो फार्मेटिक फार्म ट्रैक, इनके जो ट्रैक्टर्स हैं आ, किसानों के लिए, किसानी की खेती बाड़ी के लिए इस्तेमाल होने वाले, और स्पेयर्स एंड लुब्रिकेंट्स, ये सारे इनके products, generators, engines and gensets, generators. अब आप समझ गए होंगे escort से कौन परिचित नहीं है, आपके आसपास बहुत सारे इनके इक्विपमेंट्स दिख जाते हैं। तो चलिए हम जानते हैं आज इसका क्या प्राइस है। मई 2019, 16 मई, बारह बज के बीस मिनट, पाँच सौ उनसठ रुपये के भाव पे ट्रेड हो रहा है, नौ रुपये पंद्रह पैसे की अपसाइड है। और जो इसका फिफ्टी वीक लो था पाँच सौ इकतालीस रुपये अपने लो के आसपास है, और हाई था इसका नौ सौ उनहत्तर रुपये। एक गुड क्वालिटी की कंपनी है। सेल्स ग्रोथ है seven point seven seven percent की, ई बी I T growth है twenty four point four seven की, और आर ओ सी है fourteen point one zero percent की, आर ओ ई है इसका nine point six eight percent की। और Escorts लिमिटेड, एक हमारे सब्सक्राइबर फ्रेंड्स ने पूछा था कि ज़रूर बताइएगा। अगर हाँ, मार्केट कैप है छः हज़ार आठ सौ तैंतीस करोड़ के, ई पी एस है थर्टी नाइन पॉइंट फाइव सिक्स की, पी है फोर्टीन पॉइंट ज़ीरो नाइन की, प्राइस टू बुक है टू पॉइंट टू सिक्स की, इंडस्ट्री पी है फोर्टीन पॉइंट फाइव थ्री की, और डिलीवरेबल है twenty three point one two percent की, और फेस वैल्यू दस की अभी भी है, और डिविडेंड पेइंग स्टॉक है।
हम फाइनेंशियल पे आएंगे, देखिए <clears throat> सॉरी, क्यू फोर के रिजल्ट्स आ चुके हैं, जहां दिसंबर 18 में इनकी नेट सेल्स थी 1655 करोड़ की, वहीं मार्च 19 में रह गई 1631 करोड़ की, तो 1.41% की डाउन साइड है। और वहीं पे नेट प्रॉफिट में अगर हम आते हैं तो जहां दिसंबर 18 में 140 करोड़ की थी, वहीं दिसंबर वो सॉरी मार्च 19 में 121 करोड़ की रह गई, जो कि करीब 13.39% के आसपास डाउन साइड है। और मार्जिन में भी देखिए यहाँ पे यहाँ पे 0.48% की थोड़ी सी गिरावट है। लेकिन वही हम एनुअल रिजल्ट्स देखते हैं तो मार्च 18 ईयर ऑन ईयर ग्रोथ पे, जहां मार्च 19 पे 23.26% की ग्रोथ है नेट सेल्स में, और नेट प्रॉफिट में भी 38.01% की ग्रोथ है, और मार्जिन में भी यहाँ पे 0.67% की ग्रोथ है। तो ईयर ऑन ईयर अच्छे रिजल्ट्स है, लेकिन क्वार्टर में इनके जो है थोड़ी सी गिरावट आई है, नेट प्रॉफिट में भी और नेट सेल्स में भी। और बेहतरीन बात यह है कि देखिए प्रमोटर्स के पास इनके चालीस परसेंट के आसपास होल्डिंग है, और म्यूचुअल फंड्स की अठारह स्कीम्स हैं, एफ आई एस दो सौ तेईस एफ आई एस है, और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने अपनी होल्डिंग देखी यहाँ पे इंक्रीज़ की हुई है two point nine five percent की, यहाँ पे इंक्रीज़ है। और हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर है rakesh jhunjhunwala साहब eight point one six percent के, तो ज़बरदस्त इन्होंने अपना पैसा लगा रखा है इसमें, इस स्टॉक में तो ज़रूर कोई बात है। और फॉरेनर्स और हमारे इंडिया के ज़बरदस्त जो इन्वेस्टर हैं, उन्होंने अगर इस कंपनी में भरोसा जताया तो ज़रूर कोई ना कोई अच्छी बात है। इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स हैं, खुदरा ग्राहक 27.39% की। तो इस क्वार्टर में तो हाँ, ऑटो ट्रैक्टर से रिलेटेड कंपनी है, 1944 से ये काम कर रहे हैं Escorts, और अपनी इंडस्ट्री में नंबर वन है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने बताया कि इनके प्रोडक्ट्स भी आप जान लिए, आप इनका, इसका भाव भी जान लिया, तो मैं ऐसा कहना चाहूँगा कि अभी इस समय इतनी दिग्गज कंपनी में एक रिजल्ट्स ख़राब आने से और अपने जो फिफ्टी भी फिफ्टी साल का जो लो बनाया था उसी के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो ऐसी कंपनियों में मुझे लगता है कि पैसा लगाना सेफ़ रहेगा। अगर हम 10 सालों के इनके रिटर्न भी देखते हैं, अगर नज़र मारते हैं तो 10 सालों में इन्होंने 1212% के रिटर्न दिया, जो कि बहुत कमाल के हैं। आपका पैसा 12 गुना कर दिया है। और 5 सालों में 374% की ये भी अच्छा रिटर्न है। 4 सालों में भी तीन सौ उन्यासी अस्सी परसेंट के आसपास रिटर्न है, ये भी अच्छा है। 3 इयर्स में भी 219% के आसपास का रिटर्न, लेकिन 2 सालों से लगातार यहाँ पे नेगेटिव में है। आज जाके 1.4% की अपसाइड थोड़ी सी दिखा रही है। 2 सालों में कोई भी रिटर्न इन्होंने नहीं दिया है, इसलिए साल के अपने लो पे हैं। तो लेकिन ऐसा कुछ नहीं कि एक दो क्वार्टर के रिजल्ट्स ख़राब आने से हमें इस कंपनी से भरोसा उठ गया। बने रहिए आप, अच्छी कंपनी है। जिन्होंने भी मुझसे पूछा था मैं उनको सजेस्ट करूंगा कि एक अच्छी कंपनी, मेरी तरफ से मैंने जो इन्फॉर्मेशन दी है, जो मैंने इसके कंपनी के प्रोडक्ट्स बताए हैं, जो मैनेजमेंट गुड क्वालिटी कंपनी है। और वैल्यूएशन अगर हम करते हैं कि <coughs> सॉरी, वैल्यूएशन पे अभी देखिए यहाँ पे अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे ये ट्रेड कर रहा है, तो निसंदेह अगर थोड़ा किसी कारणवश और गिरावट आती है तो भी अच्छा है और नहीं भी आती तो भी खरीदने लायक है। लेकिन लंबे समय के जो लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर्स हैं, जैसे पाँच, पाँच साल दस साल कितना बेहतरीन रिटर्न दिया है, तो वो बने रहें, खरीद सकते हैं। Thanks for watching this video.